Hello and welcome back to my channel Spice Up Your English. Guys आज की वीडियो में आप बहुत सारे ऐसे सेंटेंसेस सीखने वाले हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मुझे लगता है गाइज कि आपको इन सारे सेंटेंसेस को सीखना चाहिए जिससे कि आप इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकें। तो गाइज चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला सेंटेंस है। यहाँ पे गाइज ये इसका दोस्त बोल रहा है इससे कि तुम बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, बता रहा हूँ तुमको मैं। You are making a big mistake, let me tell you. You are making a big mistake, let me tell you. तुम बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, बता रहा हूँ तुमको मैं। Let me tell you, you are making a big mistake. नंगे नहाए हैं हम इस नदी में। तो गाइज इस सेंटेंस को ध्यान से देखिएगा। I have known you since the time we use to skinny dip in this river. I have known you since the time we used to skinny dip in this river. कहने का मतलब यह है कि मैं तुम्हें उस समय से जानता हूँ जब हम इस नदी में नग्न होकर नहाया करते थे। I have known you since the time, मैं तुमको उस समय से जानता हूँ। We used to skinny dip in this water, जब हम इस नदी में नंगे होकर नहाया करते थे। तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि नंगे नहाए हैं हम इस नदी में। आगे देखते हैं, तुझे जितना मैं जानता हूँ उतना कोई नहीं जानता। No one knows you better than I do. No one knows you better than I do. तुझे जितना मैं जानता हूँ उतना कोई नहीं जानता, ना तेरी फैमिली जानती है और ना ही वो चंडीगढ़ की लड़की। Neither your family nor your Chandigarh girl. Neither your family nor your Chandigarh girl. Guys ये दोनों सेंटेंस एक ही है। यहाँ पे ये बोल रहा है कि no one knows you better than I do, neither your family nor your Chandigarh girl. ना तेरी फैमिली जानती है और ना ही वो चंडीगढ़ की लड़की। डिम्पल एक अच्छी लड़की है, मुझे गलत मत समझ। Dimple is a nice girl, don't get me wrong. Dimple is a nice girl, don't get me wrong. Dimple एक अच्छी लड़की है, मुझे गलत मत समझ, डोंट गेट मी रॉन्ग। पर तुम्हारा ही सपना था ना, but wasn't this your dream. But wasn't this your dream. पर तुम्हारा ही सपना था ना। यहाँ पे ये पूरा सेंटेंस नहीं है, बस इतना बोला है कि तुम्हारा ही सपना था ना। इसका मतलब कि पीछे कुछ बातें चल रही है, उसी के आगे ये बोल रहा है कि ये तुम्हारा ही सपना था। But wasn't this your dream. आगे बोलता है कि क्या तुम हमेशा नहीं कहते थे मैं सेना में जाऊंगा। तो इसका सपना ये था कि गाइस कि ये सेना में जाने के लिए हमेशा बोलता था। तो वही बोल रहा है कि didn't you always say I will join army. Didn't you always say I will join army. क्या तुम हमेशा नहीं कहते थे I will join army, मैं आर्मी ज्वाइन करूंगा, मैं सेना में जाऊंगा। यहाँ पे ये बोल रहा है कि but wasn't this your dream, पर तुम्हारा ही सपना था ना। अब ये आर्मी में नहीं जा रहा है, ये मर्चेंट नेवी ज्वाइन करने के लिए बोल रहा है। तो वही ये बोल रहा है कि वॉजेंट दिस योर ड्रीम, तुम्हारा ही सपना था ना। Didn't you always say I will join army, क्या तुम हमेशा नहीं कहते थे मैं सेना में जाऊंगा। अब क्या हो गया, what happened now. What happened now, अब क्या हो गया, what happened now.
मर्चेंट नेवी में जाएगा, जोकर लगेगा तू। Off to merchant navy you will look like a joker. Off to merchant navy you will look like a joker. Merchant navy में जाएगा, जोकर लगेगा तू। तो गाइज ऑफ का मतलब होता है जैसे मैं बोलूँ कि I am of, यानी कि मैं जा रहा हूँ। यू आर ऑफ, तुम जा रहे हो। ही इज़ ऑफ, वह जा रहा है। मैं बोलूँ कि मैं अब काम पे जा रहा हूँ, तो मैं ऐसे बोल सकता हूँ कि I am off to work now. I am off to work now, अब मैं काम पे जा रहा हूँ। तो यहाँ पे ये बोल रहा है कि अब क्या हुआ, what happened now, merchant navy में जाएगा, जोकर लगेगा तू। Off to merchant navy you will look like a joker. तब ये बोलता है कि अबे मैं किसी भी यूनिफॉर्म में स्मार्ट लगता हूँ। Hey I look smart in any uniform. Hey I look smart in any uniform. मैं किसी भी यूनिफॉर्म में स्मार्ट लगता हूँ या दिखता हूँ। I look smart in any uniform. तू मजाक कर रहा है ना, क्यों सता रहा है मुझे। तो ये इसको भी बताता है कि अब मैं मर्चेंट नेवी में नहीं जाऊंगा, अब मैं आर्मी में जाऊंगा। ये अपने दोस्त की बात मान लेता है। तब ये बोल रहा है कि अब मैं मर्चेंट नेवी में नहीं जाऊंगा। तब ये लड़की बोल रही है कि तुम मजाक कर रहा है ना, क्यों सता रहा है मुझे। You are joking right, why are you torturing me. You are joking right, why are you torturing me. तू मजाक कर रहा है ना, क्यों सता रहा है मुझे। Why are you torturing me. मेरे साथ मजाक मत करो Vikram. Don't fool around with me Vikram. Don't fool around with me Vikram. मेरे साथ मजाक मत करो Vikram. Don't fool around with me Vikram. तब ये बोलता है गाइस कि मैं तेरे साथ कभी मजाक नहीं करूंगा Dimple. I would never fool around with you Dimple. I would never fool around with you Dimple. मैं तेरे साथ कभी मजाक नहीं करूंगा Dimple. I would never fool around with you Dimple. मैंने यह फैसला हम दोनों की खुशी के लिए लिया है। I have made this decision for both our happiness. I have made this decision for both our happiness. मैंने यह फैसला हम दोनों की खुशी के लिए लिया है। I have made this decision for both our happiness. तूने मर्चेंट नेवी ज्वाइन करने का प्लान बनाया था हम दोनों की खुशी के लिए, है ना। You plan to join merchant navy for our happiness right. You plan to join merchant navy for our happiness right. तूने मर्चेंट नेवी ज्वाइन करने का प्लान बनाया था हम दोनों की खुशी के लिए, फॉर our happiness right. यह बात मैंने अपने परिवार में भी सबको बता दी थी। That's what I told my family too. That's what I told my family too. यह बात मैंने अपने परिवार में भी सबको बता दी थी। यहाँ पे गाइज ये बोल रही है कि तूने मर्चेंट नेवी ज्वाइन करने का प्लान बनाया था हम दोनों की खुशी के लिए, है ना। You plan to join merchant navy for our happiness right. That's what I told my family too. यानी कि मैंने ये बात अपने परिवार को भी बता दी थी और अब अचानक छोड़ रहा है, वो भी हम दोनों के खुशी के लिए। And now suddenly you are dropping your plan for our happiness. And now suddenly you are dropping your plan for our happiness. कहने का मतलब है कि अब तक तूने ये प्लान बनाया था हमारे खुशी के लिए, अब तू ये प्लान छोड़ रहा है हमारी खुशी के लिए। And now suddenly you are dropping your plan for our happiness. क्या चाहता क्या है तू? What do you really want, what do you really want, क्या तुम चाहते हो? What do you really want. आगे बोल रही है कि you are just taking me for granted, you are just taking me for granted. तो गाइज इसका मतलब होता है कि नज़रअंदाज करना, वैल्यू ना देना। यह एक सिचुएशनल इंग्लिश है। जैसे अगर आपका कोई दोस्त है, वो आपसे बार बार मजाक करता है, आपने उसे मना कर दिया कि मेरे साथ मजाक मत किया करो, वो फिर भी मजाक करता है, तब आप उसको बोल सकते हो कि you are just taking me for granted, यानी कि तुम मेरी बात का वैल्यू नहीं दे रहे हो, तुम मुझे समझ नहीं रहे हो कि मैंने जो मना किया, तुम मुझे नज़रअंदाज कर रहे हो। या आप उसे ऐसे भी बोल सकते हो कि have you taken me for granted, have you taken me for granted. तो यहाँ भी ये बोले कि you are just taking me for granted. आगे देखते हैं गाइज, तू जो करना चाहता है तू कर, जितना टाइम लेना चाहता है ले। Do whatever you want, take as long as you please. Do whatever you want, take as long as you please. जो तू करना चाहता है कर, do whatever you want, जितना टाइम लेना चाहता है ले, take as long as you please. मैं तेरा इंतजार करती रहूँगी, तुझसे प्यार करती रहूँगी। I will keep waiting for you, I will keep loving you, I will keep waiting for you, I will keep loving you. मैं तेरा इंतजार करती रहूँगी, I will keep waiting for you, तुझसे प्यार करती रहूँगी, I will keep loving you. Mummy papa ji से लड़ती रहूँगी, I will keep fighting my parents, I will keep fighting my parents. Mummy papa ji से लड़ती रहूँगी, I will keep fighting my parents. यही सुनना चाहता है ना तू? That's what you want to hear right, that's what you want to hear right. यही सुनना चाहता है ना तू? That's what you want to hear right. पर क्या कहूँगी मैं पापा जी से? But what will I say to papa now, but what will I say to papa now. अब मैं पापा जी से क्या कहूँगी? But what will I say to papa now. अब चुप क्यों है, कुछ नहीं कहना है। Why are you mum now, have nothing to say. अब चुप क्यों है? Why are you mum now, कुछ नहीं कहना है, यानी कि कहने के लिए कुछ नहीं है। हैव नथिंग टू से। बस एक बात और, just one last thing, just one last thing, बस एक बात और, अब न पलटना। Stick to your word now. Word का मतलब यहाँ पे है गाइस कि वादा, तो यहाँ पे ये बोल रहे हैं कि stick to your word now, अपने वादे पर स्टिक रहना, खड़े रहना। Stick to your word now, मेरे लिए ना सही, अपने लिए कम से कम। For your own sake if not for me, for your own sake if not for me. तो गाइस सेक का मतलब होता है कि लिए, या आप बोल सकते हो खातिर। जैसे मैं बोलूँ कि भगवान के लिए ये मत बोलो, तब आप बोल सकते हो कि for God sake don't say this, for God sake don't say this, भगवान के लिए चुप हो जाओ।
Please keep quiet for God sake, please keep quiet for God sake. तो यहाँ पे ये बोल रही कि मेरे लिए ना सही, अपने लिए कम से कम। For your own sake if not for me, मेरे लिए ना सही, अपने लिए कम से कम। फोकस हो जाए, गेट फोकस्ड, गेट फोकस्ड यानी कि अपना ध्यान लगाना शुरू कर दे, गेट फोकस्ड। जब तक तेरा आर्मी में नहीं हो जाता तब तक मुझे फ़ोन या मिलने की कोशिश मत करना। Don't try to call और meet me until you get into the army. Don't try to call और meet me until you get into the army. जब तक तेरा आर्मी में नहीं हो जाता तब तक मुझे फ़ोन या मिलने की कोशिश मत करना। Don't try to call और meet me until you get into the army. Well guys, आज के इस वीडियो में इतना ही। जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपको इनमें से कुछ सेंटेंसेस लगते हैं जो इंपॉर्टेंट हैं तो आप उन सारे सेंटेंस को स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और अगर आप कहीं भी कंफ्यूज हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, मैं उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। हो सके तो गाइज इन सारे सेंटेंसेस को आप रिपीट कीजिए, जिससे कि आप इंग्लिश को बहुत ही कम समय में इंप्रूव कर सकते हैं। गाइज मैं आपसे अगले वीडियो मिलता हूँ। Till then take care, keep practicing and thanks for watching.